हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जो हमारा डिस्कशन होने वाला है, यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे अगर आप हर रोज सौ रुपये invest करते हो, केवल और केवल मैं सौ रुपये की बात कर रहा हूँ, जो कि बड़ी बात नहीं है किसी भी स्टूडेंट के लिए, या हाउस वाइफ हो, या फिर कोई जॉब कर रहा हो, या कोई बिजनेस कर रहा हो, कोई बड़ी बात नहीं है रोज सौ रुपये invest करना। अगर आप ऐसा करते हो तो क्या आप रिच बन सकते हो, या फिर मैं ये कहूँ कि क्या आप करोड़पति बन सकते हो? और अगर करना आपने शुरू कर दिया तो कितने दिन लग सकते हैं और आपको क्या परसेंटेज मिलनी, अगर ये परसेंटेज आपको लगातार मिलती रही। देखो, Share Market में हंड्रेड परसेंट तो कुछ भी नहीं होता, ये काफी ज्यादा रिस्की है। बताने से पहले मैं आपको ये भी कहूंगा कि ये किसी भी तरह का आपके लिए ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन होगा, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन होगा। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। invest करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। तो यहाँ पे हम एक सिर्फ डिस्कशन करने वाले हैं, आपको कितना परसेंटेज रिटर्न मिले और अगर वो परसेंटेज रिटर्न वेरी करता है, बढ़ता है या घटता है, तो क्या सिचुएशन हो सकती है। इन सारी चीजों का आज हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन जो मेन फोकस हमारा होने वाला है वो है हंड्रेड रुपीज पर डे अगर आप invest करते हैं तो कितने दिनों में आप करोड़पति बन सकते हैं या बन भी सकते हो कि नहीं, इसका डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे पहले हम कुछ चीजों पे नजर डालेंगे, जैसे कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी दिखाया है और आप खुद से भी गूगल में सर्च करेंगे तो आपको दिखाई देगा। यहाँ पे मैंने निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स का सी ए जी आर निकाला है। यहाँ पे आप देखेंगे फोर्टीन पॉइंट वन एट परसेंट है, आप मान के चल सकते हैं फोर्टीन परसेंट है, आप ऐसा मान के चल सकते हैं। इवन यहाँ पे गोल्ड के भी दिए गए हैं या फिर फिक्स डिपॉजिट ने आपको क्या एवरेज दिया है, काफी चीजें दी गई है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं, हमें देखना है इंडेक्स का। इंडेक्स में आपको इतना मिल रहा है। अब इंडेक्स क्या है, इंडेक्स आप यहाँ पे देखेंगे, ये ध्यान नोट करना है फोर्टीन परसेंट। अब मैं आपको इंडेक्स पे लेके चलता हूँ। ये निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स है, यहाँ पे आप देखेंगे निफ्टी फिफ्टी लगा हुआ है, इसमें फिफ्टी कंपनी है, यानी कि आप अपना पैसा इन फिफ्टी कंपनी में डिवाइड कर रहे हैं, जिस हिसाब से आप इंडेक्स में लगाएंगे आपका पैसा इन फिफ्टी कंपनीज में invest होगा। और जो ये निफ्टी फिफ्टी है ये अपने आप पे रिसर्च भी करता रहता है। मान लो इन ये टॉप फिफ्टी कंपनियां कह सकते हो आप कि पूरे मार्केट की या पूरे इंडिया की ये टॉप फिफ्टी कंपनी है। अगर इसमें से कोई कंपनी खराब परफॉर्म कर रही है तो इसे उससे बाहर भी निकाल दिया जाता है और इसकी जगह दूसरी कंपनी को ऐड कर दिया जाता है। तब भी आपका पैसा उसी हिसाब से डिवाइड होता रहता है जिस भी रेशो में इसमें कंपनी को किया गया है। आप गूगल पे सर्च करेंगे वहां पे आपको चीजें मिल जाएगी। हमारे लिए वो जरूरी डाटा नहीं है, जरूरी डाटा है मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आपका जो हंड्रेड रुपीज पर डे है ये इसमें जाके invest हो रहा है।
अब ये आपको 14 परसेंट का रिटर्न दे रहा है, जो कि किसी भी एफडी से बेहतर है, किसी भी पीपीएफ अकाउंट से बेहतर है, या फिर किसी अदर और भी स्कीम जो बैंक में चल रही है, उन सभी से ये आपको एक बेहतर रिटर्न दे रहा है। दूसरा, इसमें आपको कोई रिसर्च नहीं करनी कि आपको इसमें रिसर्च करके invest करना है, क्योंकि अगर आप इंडिविजुअली किसी भी स्टॉक में invest करते हैं तो आपको क्या होता है, उस स्टॉक के बारे में रिसर्च करनी पड़ती है। टेक्निकली कितना स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकल्स क्या बता रहे हैं, फंडामेंटल्स क्या बता रहे हैं, कंपनी की बैलेंस शीट आपको देखनी पड़ती है, फ्यूचर क्या हो सकता है, कॉम्पिटिटर क्या कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती है आपको, तब आपको उसमें invest करना पड़ता है। इसमें आपको कोई रिसर्च नहीं करनी, इसमें आपका सीधा पैसा जाएगा और 50 बेस्ट कंपनियों में invest हो जाएगा। और इसका एवरेज रिटर्न जो दिखाई दे रहा है वो है 14%। हम 14% ही लेके चल रहे हैं, हालांकि 14 से कुछ ज्यादा है, लेकिन आप 14 ही परसेंट मान के चलो। तो ये पता लग गया हमें कहाँ invest करना है। और हंड्रेड रुपीज का तो हम डिस्कशन कर रहे हैं। अब मैं सीधा आपको कैलकुलेटर पे लेके चलता हूँ, एसआईपी कैलकुलेटर पे। इसे कहते हैं सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। एसआईपी के बारे में आप जानते होंगे। तो यहाँ पे जो हम मंथली करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट, मंथली देखेंगे यानी कि दिन का कितना है हमारा 100 रुपए, और 30 दिनों का कितना हो गया, तो यहाँ पे तीन हजार रुपये हो गया। यानी कि हम मंथली केवल और केवल तीन हजार रुपये invest करेंगे। तो यहाँ पे हम अपने तीन हजार रुपये कर देते हैं। ओके, ये हो गया, तीन हजार रुपये हमने सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे आप देखेंगे कितना रिटर्न हमें मिल रहा था, वहां पे 14% रिटर्न हमें मिल रहा था, तो यहाँ पे 14% सेलेक्ट कर देते हैं। ओके, ये हो गया हमारा 14%, लगभग पूरा ही कर देता हूं मैं 14, जिससे कैलकुलेशन थोड़ी सी आसान हो जाएगी। ओके, 14% हो गया। अब यहाँ पे समझो, हमने तीन हजार रुपये महीने के डाले, यानी कि 100 रुपये एक दिन में डाले। आप मंथली इन्वेस्टमेंट करना, 100 रुपये दिन का कहने का मतलब है आप, जिससे आप कैलकुलेशन आसानी से समझ जाए। जब भी आपकी सैलरी आती है, जब भी आपको पेमेंट मिलता है या आपका बिजनेस होता है, तो आपको तीन हजार रुपये पर मंथ डालने। अगर आपको 14% का रिटर्न मिल रहा है 10 साल के लिए, तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना होगा, तीन लाख साठ हजार रुपये। इस पे आपको रिटर्न कितना मिल गया, यानी कि चार लाख छब्बीस हजार रुपये आपको मिल गया लगभग लगभग। आपका टोटल कितना हो गया, सात लाख छियासी हजार रुपये के आसपास आपका टोटल हो गया। लेकिन हमें कितना चाहिए, हमें चाहिए 1 करोड़, तो उसके लिए हमें साल बढ़ाने पड़ेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे हम साल इंक्रीज करते हैं, इसे सीधा हम लेके चलते हैं अगर आप 27 साल तक करते हैं, तब आपको जाके मिलेगी one crore eight lakh ninety one thousand, या अप्रोक्सीमेटली मान सकते हैं आप one crore nine lakh rupees आपको मिल जाएंगे। आप ऐसा मान के चल सकते हैं। क्लियर है? ये आप अप्रोक्सीमेटली मान के चल सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है उसे समझो। अब काफी लोग सोच रहे होंगे कि हमें तो 27 साल लग जाएंगे। ये तो हो गई हमारी सिंपल सी कैलकुलेशन कि अगर आप दिन में 100 रुपये लगाते हो, यानी कि महीने के 3000 रुपये लगाते हो और आपको 14% रिटर्न मिल रहा है, तो आपको 27 साल लगेंगे 1 करोड़ रुपए बनाने में। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है, आपका प्रमोशन भी होगा। इसे हम 14% ही मान के चलते हैं, तो ज्यादा नहीं बढ़ा रहे। आपकी सैलरी भी बढ़ेगी, आपका बिजनेस भी बढ़ेगा। यानी कि अगर आप इस पैसे को बढ़ाएंगे तो ये रिटर्न वेरी कर सकते हैं। और फिर आप कुछ हिस्सा अगर किसी बेहतर स्टॉक में लगाएंगे या किसी अदर चीज में भी लगाएंगे तो आपका ये परसेंटेज भी बढ़ सकता है जो आपको मंथली मिल रहा है, ओ एनुअली मिल रहा है, जो एनुअली 14% मिल रहा है। पर लेकिन हम परसेंटेज वहीं पे रखते हैं क्योंकि हम बात कर रहे हैं इंडेक्स की। तो आपने निफ्टी 50 के इंडेक्स में या फिर सेंसेक्स के इंडेक्स में किसी का भी आप पकड़ के चल सकते हैं। यहाँ पे डिस्कशन हो रहा है निफ्टी 50 के इंडेक्स का, यहाँ पे डिस्कशन हो रहा है जहां पे आपको 14% मिल रहा है। तो अब हम यहाँ पे इसे वेरी करते हैं। अगर आपने इसे बढ़ा दिया, फिलहाल आपको 100 रुपए के हिसाब से पता लग गया कि आपको 1 करोड़ मिलने में 27 साल लग जाएंगे। अभी हम इसे वेरी करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपका एक कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूं। काफी लोग सवाल कर रहे होंगे कि ये इंडेक्स को हम कहां पे खरीद सकते हैं या कहां पे हम invest कर सकते हैं, ये भी तो काफी लोगों की प्रॉब्लम होगी। तो उसके लिए आप Demat Account ओपन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको दो लिंक मिलेंगे, एक तो Upstox का लिंक मिलेगा, दूसरा आपको Zerodha का लिंक मिलेगा। आप दोनों में ही जाके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों में ही आप future and option, commodity derivative, currency derivative, stocks, IPO, direct mutual fund, bond और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी आप invest कर सकते हैं। यानी कि एक ही जगह आप बहुत चीजें परचेज कर सकते हैं। तो इसलिए जल्दी से जाइए, अपना Demat Account ओपन कीजिए। पहले तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। और किसी भी ट्रेडर के पास कम से कम दो Demat Account होने चाहिए। एक में वो इंट्राडे करता रहे या पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग करता रहे, और एक अकाउंट में वो लॉन्ग टर्म investing करता रहे, जिससे उसके बैलेंस में कुछ भी मतलब एवरेजिंग करने में कुछ भी प्रॉब्लम ना हो या उसका एवरेज खराब ना हो या फिर वो डाइवर्ट ना हो। इसलिए लॉन्ग टर्म investing अलग अकाउंट में रखनी है, बाकी सारी चीजें आप अलग अकाउंट में कर सकते हैं। तो आपको ये भी पता लग गया कहाँ पे invest करना है। हम फिर उससे वापस वहीं पे आते हैं।
देखो, ये तो हमारी कैलकुलेशन थी, अगर आप सौ रुपये हर रोज invest करेंगे, यानी कि महीने के तीन हज़ार रुपये invest करेंगे तो आपको सत्ताईस साल लगेंगे एक करोड़ रुपए बनाने में। लेकिन हमें चाहिए वन करोड़ ही और कम सालों में। ये तो तभी हो सकता है ना, या तो हमारा परसेंटेज बढ़ जाए या फिर हमारा पैसा बढ़ जाए, तभी तो साल घट सकते हैं ना। मैं आपको दिखाता हूँ कैलकुलेशन। अब मान लो आपने सिक्स थाउज़ेंड कर दिया और आपको फोर्टीन परसेंट ही रिटर्न मिल रहा है, तो आप ईयर घटाएँगे तो आपको कब मिल जाएगा? बाईस साल में। आपने अपना इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया, यानी कि दिन के आप दो सौ रुपये invest कर रहे हैं। तो क्या होगा, दिन के दो सौ रुपये invest करके महीने के छह हजार रुपये हो गए आपके इन्वेस्टमेंट। तो आपको बाईस साल लगेंगे वन करोड़ रुपीस बनाने। फिर से इन्वेस्टमेंट बढ़ा दो आप। देखो, आप इससे खेल सकते हो, कैलकुलेशन कर सकते हो। गूगल में जाइए, एस I P calculator type कीजिए, आपको मिल जाएगा और अपने आप कैलकुलेशन आप देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे अमाउंट और इंक्रीज कर देते हैं। हमने कर दिया टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड कर दिया है तो इसे घटाते हैं तो आपको 19 साल लगेंगे, आपके पास एक करोड़ तेरह लाख रुपए आ जाएँगे अगर आपको 14 परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है और दस हजार रुपये आप पर मंथ invest कर रहे हैं। तो समझ रहे हो ना, आप इसी तरीके से कर सकते हैं। अगर परसेंटेज वेरी कर जाए, चलो परसेंटेज की भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। मान लो आपको मिल रहा है 18 परसेंट, एटीन परसेंट की कैलकुलेशन 18.2 आप देखेंगे, चलो 18 ही कर देता हूं मैं, जिससे नहीं तो काफी लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। 18 कर देते हैं। अब हम ईयर और घटा देते हैं, 16 साल लगेंगे। इन्वेस्टमेंट दस हजार रुपये पर मंथ और आपके अगर एनुअल रिटर्न आपके बढ़ गए तो आपको कुल 16 साल लगेंगे वन करोड़ रुपीस बनाने। तो समझ रहे हो ना, फिलहाल हमने यहाँ पे कैलकुलेशन क्या की थी, ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिए कि आप अगर आप इन्वेस्टमेंट बढ़ाते हो या फिर अपना रिटर्न बढ़ाते हो तो किस तरीके से आप जल्दी से जल्दी वन करोड़ टच कर सकते हो। इसलिए जल्दी से शुरुआत करें investing की, लेकिन रिस्क भी है, अपने रिस्क पे करना। एग्जाम्पल सारी चीजें मैंने आपके साथ डिस्कस कर दी। और जल्दी से अपना Demat Account ओपन करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, उनमें बता चुका दो Demat Account होना कंपलसरी होता है, जो बेहतर होता है। करने वाले तो एक भी अकाउंट में कर रहे हैं, वो पर्सनल चॉइस होती है, पर लेकिन मैं सजेशन दूंगा आप कम से कम दो Demat Account ओपन करें। ठीक है दोस्तों, फिलहाल इस video को लाइक कीजिएगा। इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट video में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.